तो Ridein Motoworld के एक नई फ्रेश कमाल वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज मैं लेके आ गया हूँ TVS Apache RTR 2V। तो यहाँ पे दोस्तों ये dual disc मॉडल है, यहाँ पे ABS के साथ आता है और BS6 तो है ही। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 270 mm की फ्रंट डिस्क आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको ABS भी देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको 90 बाई 90 की फ्रंट टायर देखने को मिलता है, जो कि ठीक ठाक सा ही है मैं कहूँगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इंजन काउल कुछ इस तरीके का डिज़ाइन किया गया है, जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लुक प्रोवाइड करता है। वैसे ओवर the year ये जो बाइक है BS3 से ही आ रहा है और यहाँ पे दोस्तों कंपनी ने डुअल हॉर्न को रिटेन किया है, जो कि अगेन एक काफ़ी बढ़िया बात है। और यहाँ पे आपको छोटी सी लेग गार्ड मिलता है, जिसको आप क्रैश गार्ड भी कह सकते हो। ग्राफिक्स यहाँ पे देख सकते हो, रेड कलर के ऊपर ग्रे और ब्लैक का आपको देखने को मिलता है। और इंजन के ऊपर आप लोग देख सकते हो एक प्लास्टिक का प्रोटेक्शन दिया गया है, ताकि हीट वगैरह पैर वगैरह में ना लगे या हीट वगैरह ज़्यादा ना आए। तो एक अच्छी बात है अपाचे की तरफ से या TVS की तरफ से। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो ओवरऑल डिज़ाइन है उसको एकदम एकदम रिटेन किया गया है। और यहाँ पे पहले आपको अपाचे लिखा हुआ मिलता था और BS6 में आपको एक घोड़े का सिंबल देखने को मिलता है, जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे। और राइडर फुटरेस्ट थोड़ा सा रेयर साइड में है, तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी स्पोर्टी नेचर देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो रेयर डिस्क ब्रेक की मास्टर सिलेंडर है उसको अच्छी तरीके से कवर किया गया है, ताकि कुछ पत्थर वगैरह वहाँ पे ना लगे। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टेल सेक्शन भी बिल्कुल ही सेम रखा गया है। वैसे मैट कलर ग्लॉसी में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। और सीट के ऊपर भी आप लोग देख सकते हो रेड कलर की स्टिचिंग किया गया है। तो अगेन यहाँ पे एक अच्छी कॉन्ट्रास्टी लुक प्रोवाइड करवा देता है। और यहाँ पे दोस्तों जो इंडियन फ्लैग यूज़ करता है TVS, वो खास करके मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। रेयर में आपको 110 सेक्शन की टायर मिलता है, जो कि अगेन ट्यूबलेस है। और रेयर में आपको 200 सेक्शन की डिस्क देखने को मिलता है, जो कि सेफ्टी के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया माना जाता है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इंडिकेटर सब कुछ यहाँ पे हेलोजन में ही रखा गया है, बस टेल लैंप आपको बहुत पहले से ही LED में देखने को मिलता था। दोस्तों यहाँ पे आपको 5 स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलता है, जहाँ पे जो इंजन है वो है 159.7 सीसी का, जहाँ पे 15.3 bhp का पावर और 13.9 Nm की टॉर्क आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको side stand engine cut off sensor अभी इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, जो कि अगेन एक काफ़ी बढ़िया बात है। और यहाँ पे आपको कोई भी किक स्टार्ट अभी देखने को नहीं मिलता है, तो BS6 variant पे सारा किक स्टार्ट का जो हिसाब था सब कुछ उठा दिया गया है। अगेन दोस्तों यहाँ पे एक कम्यूटर सेगमेंट की बाइक है, तो अगर किक स्टार्ट को रिटर्न किया जाता तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता मेरे हिसाब से। आप लोग अपने हिसाब से बताइए। यहाँ पे जो तेल टैंक की कैपेसिटी है वो है 12 लीटर की, तो ये एक काफ़ी बढ़िया बात है। और यहाँ पे ये एक ऐसी बाइक है TVS की जो कि BS3 से ही आ रहा है, डिसकंटिन्यू एक बार भी नहीं हुआ है। इसको अभी भी लोग वैसा ही पसंद करते हैं जो कि 2013 या 10 में इसको पसंद करते थे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है एनालॉग के साथ। तो और स्विच गियर की क्वालिटी के बारे में क्या ही कहे, बहुत ही टॉप नॉच क्वालिटी का होता है अपाचे या TVS की जो स्विचेस की क्वालिटी। और यहाँ पे दोस्तों खास करके जो मेटल की कलर में लीवर वगैरह दिया जाता है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। और भाई सीट हाइट की बात करें तो वो है 790 mm, जो कि फाइव फुट फाइव या फाइव फुट सिक्स के आसपास अगर आपकी हाइट होगा तो काफ़ी ज़्यादा बेटर होगा। और ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे काफ़ी बढ़िया दिया गया है 180 का, तो यहाँ पे 170 160 नॉर्मली होता है, तो 180 जो ग्राउंड क्लियरेंस है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। आपको प्रॉपर ग्रैब रेल यहाँ पे देखने को मिलता है जो कि मेटल में है और काफ़ी मजबूत है। और इसकी On Road Price Kolkata है 1,40,000 अप्रॉक्स। तो 1,40,000 में ये बाइक आपको काफ़ी अच्छी वैल्यू ऑफरिंग करता है, लेकिन अभी मार्केट में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन वगैरह आ गया है। तो और इसकी जो ABS है खास करके वो सुपर मोटो की तरफ से आता है, मतलब उसको भी बहुत ही अच्छी तरीके से ट्यून किया गया है। और mileage आप इससे तकरीबन 40 के आसपास एक्सपेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों ये है ये पूरी बाइक जो आपको 2022 में मिल रहा है। तो वीडियो यहाँ तक देख लिया तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बाइक या कार रिलेटेड वीडियो में। Till then stay safe and keep riding.